सब्स्ट्राइब करें मेरे चैनल ट्राइंग स्टेजी को और बेल के आइकन को दबा दें साथ ही आल पर क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपको सिब से पहले मिलें सबी को मेंडा राम राम आज हम नाइंत क्लास में पढ़ेंगे प्रशन नंबर 83 A B C D समानंतर चत्रभुज के सजाती एक समानंतर चत्रभुज बनाओं जिसका आधार A के समान दिया हों तो हमें क्या दे रखा है एक समानंतर चत्रभुज दिया हुआ है और उसके उपर हमने एक चत्रभुज बनाना है जिसका आधार A दिया हुआ है तो हम यह आधार A ले ल यह आधार ए इसके उपर हमने यह आधार पे इसके वराबर हमने चत्रबुज बनाने और एक चत्रबुज हमें दे रखिए हमें जो दीवी चत्रबुज है आप हम ओ चत्रबुज ले लेता है यहां पर यह हमने दिवी चत्रबुजे इसका नाम है यह और बी और हमने जो दे रखी चत्रबुजे यह हमने अपनी बनानी है इस तरह से और जितनी यह दो भुजाए हमने ले ली है इसी के हिसाब से हमने आगे बुजाए लेनी है जैसे यह इतना है तो हमने यहां पर डॉटेट हम चाप लगा दिते हैं यहां पर इस तरह से और हमने थोड़ी अगे तक यह चाप आएगी मेरी इस तरह से जितना हमारा यह आधार है इस यहां से यह अपका पॉइंट है इस परड्र का नाम हों देजयते हैं जाप सी और हमने पर नहीं आपर कार देना है तो यह चाप नहीं तर्शाई गई यह है यह हम ने इसलिए लगाई है कि ताकि हमारी जो समानंतर चातर बूज़े वो बिलकुल समानंतर बने आइडिय दी और को हम मिला देता है लिए हमारी दीवएर चत्रुज में हमें का करना है इस दीविई चत्र्थ पर हम ने इतनी जद Hack गों नी जुए बिलाना है इसको मिलाने वाली रेका को हम कहेंगे बिकर्ण यह हमारा बिकर्ण आ गया है हमने इसके कौनों को आपस में मिला दिया है इस तरह से हमने क्या करना है जितना आपका आधास दिया हुआ है यह आप देख सकते हैं इतनी हमने परकार खोल लिए हमने खोल लखी है और ए से हमने जो है वो निशान लगा देना है यहां पर इस तरह से जो यह हमारा निशान आ रहा है यह नाम हमारा जाएगा ए हमने क्या करना है जितना आपका बी सी है यह आप देख सकते हैं इसके समान अंतर हमने रेखा खेचनी है इस यह हमारी रेखा डार का जाएगी इस तरह से और यह जो पॉइंट आप का रहा है यह हमारा पॉइंट आ जाएगा इप अब हमने क्या करना है जितना हमारा इसी और डी यह आप देख सकते हैं ओ डी के समान इंतर हमने रेखा खेचिनी है एप से यह आप देख सकते हैं इस तरह से यह जो हमारा पॉइंट आ गया यह पॉइंट है G, हमने क्या करना है G और A जो यह रेखा है, इसको हमने Dark मिला देना है और E और A को भी हमने Dark मिला देना इस तरह से यह जो आपकी चत्रवुज बनी है A, E, F, G यह आपकी A रेखा आधार के हिसाब से समानंतर चत्रवुज बन गई है यह आपका प्रशन नमबर है 83, यह बन के Complete हो अगला हमारा है प्रशन नमबर 84, 84, एक पतंग रूपी चत्रवुज बनाओं जिसका बिकर्ण E और दो भुजाए A, B, D तो हमें सबसे पहले बिकर्ण दिया हुआ है इसका E, तो हमने बिकर्ण ले ले लेणा है E इस तरह से E और दो भुजाए दे रखिए है A और B तो हमने यह यह ले ले लें है बुजाए यह है आपकी A, बुजा एक बुजा हम आपने ले लेते है B इस तरह सम्मलेंगे सबसे पहले हमने क्या करना जो आपका बीकर्ण है यह आपका है इटनी हम पर कार खोलेंगे यह फुड़े से ना पने यह साथ सैंटिमेटर है लगबग यहां रगा देते हैं कि नहुत करता है मिस्तरे से यह आगया ए C. इस बिकर हमने लिया है, E के ब्रावर्त, अब हमने क्या करना है? जितना हमारा ये A है, इतनी परकार हम खोलेंगे, ये अब देख सकते है, और हमने A पॉइंट पर हमने परकार रखनी है इस तरह से और यहा चाप लगा देनी है इस तरह से, इस तरह से आप देख सकता है अब हमने क्या करना है जितना हमारा बी है इतनी परकार खोलेंगे यह देख सकते हैं और हमने सी पर पर प्रकार रखनी है इस चाप को हमने काट देना है इस तरह से अब यह जहां पर कट रहा है वह हम नाम दे देते हैं यहां पर जहां ही कट रहा है यह पॉइंट हमारा है डी और यहां जहां कट रहा है यह पॉइंट हमारा है बी हमने क्या करना है ए और बी को आपस में मिला देना है डार्क इस तरह से और हमने बी और सी को भी हमने डार्क म मिला देना है इस तरह से और सी और डी इसको भी हमने टार्क कि मिला देना है इस तरह से और डी और ए जो है इसको भी हमिला देंगे इस तरह से ये हमारी पतंग रोपी चतरूज बनके त्याद हो गी है यह बुजा हमारी है यह भुजा है बी यह है निय है इस तरह से यह हमारा प्रश्मन समबर एक टि फोर यह हमारा बनके त्यार